हे फ्रेंड्स, जय श्री कृष्णा, स्वागत है आपका मेरी किचन में। आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ पनीर लबाबदार की रेसिपी। और आप एक बार अगर इस तरह से ये पनीर लबाबदार बना लेंगे ना तो मेरी गारंटी है कि आप बाहर का पनीर लबाबदार कभी नहीं खाएंगे। किसी महंगे रेस्टोरेंट से भी ज़्यादा टेस्टी और ज़्यादा शानदार ये पनीर लबाबदार हम घर में बना के तैयार कर सकते हैं, और वो भी घर के बिल्कुल सिंपल सामान से। तो फिर चलिए देख लेते हैं कि बहुत ही टेस्टी, बहुत ही मज़ेदार रेसिपी कैसे बनानी है। तो ये पनीर लबाबदार बनाने के लिए मैंने यहाँ पे गैस पे एक पैन रखा है, उसमें हम डाल देंगे दो बड़े चम्मच के जितना तेल। और जब तेल गर्म हो जाएगा तो हम इसमें कुछ खड़े मसाले डाल देंगे, जैसे कि मैंने यहाँ पे दो लौंग, दो छोटी इलायची, दो बड़ी इलायची, एक इंच दालचीनी का टुकड़ा, एक तेज़पत्ता और आधा चम्मच मैंने इसमें जीरा डाला है। सारे मसालों को कुछ सेकंड के लिए फ्राई कर लेंगे। यहाँ पे मैंने दो मीडियम साइज़ के प्याज को इस तरह से रफली चॉप करके लिया है, पाँच छः लहसुन की कलियाँ और एक इंच अदरक का टुकड़ा लिया है। ये सारी चीज़ें हम तेल में डाल देंगे और अब इन प्याज को हमें तब तक फ्राई कर लेना है जब तक कि प्याज इसमें एकदम अच्छे से गल नहीं जाते हैं और इनका कलर जो है ना वो हल्का सा पिंक या फिर ट्रांसलूसेंट नहीं हो जाता है। तो यहाँ पे देख सकते हैं प्याज हमारे हल्के गल गए हैं और इनका कलर भी आप देख सकते हैं अब हल्का सा इस तरह से पिंकिश और ट्रांसलूसेंट हो गया है। तब इसके बाद हम यहाँ पे दो मीडियम साइज़ के टमाटर को रफली चॉप करके डाल देंगे और साथ ही मैंने यहाँ पे पाँच छः टुकड़ा काजू लिए हैं, वो भी इसी में ऐड कर देंगे। आधा छोटा चम्मच हम इसमें नमक डाल देंगे। अब इन सारी चीज़ों को एक बार हम अच्छे से मिक्स करेंगे। अच्छे से मिक्स करने के बाद हमें क्या करना है, यहाँ पे अभी टमाटरों को हमें एक से दो मिनट तक के लिए इसी तरह से लगातार चलाते हुए भून लेना है। इस तरह से भूनने से क्या होता है कि जो टमाटरों का खट्टापन होता है ना वो निकल जाता है। तो मैंने यहाँ पे टमाटरों को एक से दो मिनट तक के लिए भून लिया है और आप यहाँ पे देख सकते हैं टमाटर हमारे हल्के से भून गए हैं, इसका छिलका भी अलग होना शुरू हो गया है। तो बस इसी स्टेज पे हम इसमें आधा कप के जितना पानी डाल देंगे। यहाँ पे मैंने ठंडा ही पानी इसमें डाला है और सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करेंगे। अब हम इसे ढक देंगे और ढक के इसे तब तक पकाएंगे जब तक कि इसमें सारी चीज़ें एकदम अच्छे से गल नहीं जाती हैं। अब एक दूसरे पैन में एक बड़ा चम्मच तेल डालेंगे, इसके साथ ही एक छोटा चम्मच हम इसमें मक्खन डाल देंगे। दोनों चीज़ों को एकदम अच्छे से गर्म हो जाने देंगे। जब मक्खन और बटर अच्छे से गर्म हो जाएंगे तब मैंने यहाँ पे ये 500 ग्राम पनीर लिया है, जिसको इस तरह से बड़े-बड़े क्यूब्स में मैंने कट कर लिया है। यहाँ पे मैं पनीर को हल्का सा फ्राई करूँगी। आप चाहें तो कच्चा पनीर भी ले सकते हैं, ये बिल्कुल ऑप्शनल है। इससे क्या होता है कि जब पनीर होता है ना ग्रेवी में जाके टूटता नहीं है, क्योंकि बहुत सॉफ्ट होता है पनीर। और जब हम सब्ज़ी बनाते हैं तो बनाते बनाते ही आधा पनीर जो होता है ना वो कई बार टूट जाता है। तो बस यहाँ पे हल्का सा कलर दोनों तरफ से आ जाने तक मैं यहाँ पनीर को फ्राई करूँगी। तो यहाँ पे मैंने पनीर को देखिए हल्का गोल्डन कलर दोनों तरफ से आ जाने तक फ्राई कर लिया है। तो बस अब हम गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे और इस पनीर को इसी तरह से पैन में छोड़ देंगे। आप अगर बहुत ज़्यादा पनीर को सॉफ्ट करना चाहते हैं तो इस टाइम आप इसमें थोड़ा सा गर्म पानी डाल के पनीर को गर्म पानी में भिगा दीजिए। उससे क्या होगा कि पनीर आपका सॉफ्ट बना रहेगा। अब यहाँ पे जो प्याज टमाटर थे वो भी देखिए बिल्कुल अच्छे से गल चुके हैं।
तो बस अब गैस की फ्लेम को अब हम बंद कर देंगे और इस मिक्सचर को ठंडा हो जाने देंगे। जब ये मिक्सचर अच्छे से ठंडा हो जाएगा, तब हम इसको मिक्सी जार में डाल के पीस लेंगे। जब तक मिक्सचर ठंडा हो रहा है, हम बाकी की तैयारी कर लेते हैं। तो मैंने यहाँ पे एक मीडियम साइज़ का प्याज, दो मीडियम साइज़ के टमाटर और आधी शिमला मिर्च ली है मैंने। इसको हम एक चॉपर में डाल के इन सारी चीज़ों को एक साथ इस तरह से फ़ाइन चॉप कर लेंगे। आप चाहें तो अलग अलग भी कर सकते हैं, लेकिन मैं टाइम बचाने के लिए सारी चीज़ों को एक साथ ही चॉपर में डाल के चॉप कर लूँगी। इन सारी चीज़ों को हमें एकदम फ़ाइन, एकदम बारीक चॉप करना है, इस बात का आपको ध्यान रखना है। तो यहाँ पे देखिए एकदम फ़ाइन हो गए हैं, इसी तरह का फ़ाइन हमें इसको करना है। अब ये जो प्याज टमाटर वाला मिक्स मिक्स है, ये बिल्कुल अच्छे से ठंडा हो चुका है। तो अब हम क्या करेंगे, इसमें से खड़े मसाले निकाल देंगे। तो मैंने तेज़ पत्ता, दालचीनी और जो बड़ी इलायची थी ना, वो इसमें से निकाल दी है। अब इस सारे मिक्सचर को हम एक मिक्सी के जार में ट्रांसफ़र कर लेंगे और बिना पानी डाले हम इसका एकदम स्मूथ पेस्ट बना लेंगे। तो यहाँ पे देखिए मैंने बिना पानी डाले ही इसका ये स्मूथ पेस्ट बना लिया है। तो चलते हैं अब इसकी ग्रेवी बनाने की तरफ। तो एक कढ़ाई में मैं यहाँ पे सिर्फ दो छोटे चम्मच तेल डाल रही हूँ। आप चाहें तो तेल थोड़ा सा ज़्यादा भी डाल सकते हैं। जब तेल गर्म हो जाएगा तो एक चौथाई चम्मच हींग डाल देंगे और ये जो प्याज टमाटर शिमला मिर्च हमने एकदम फाइन चॉप करके रखी है ना, ये इसमें डाल देंगे। अब प्याज टमाटर शिमला मिर्च को हमें लगातार चलाते हुए तब तक भून लेना है जब तक ये सारी चीज़ें एकदम अच्छे से गल नहीं जाती हैं, मतलब कि टमाटर इसमें से एकदम सॉफ्ट नहीं हो जाते हैं और इसमें से ऑयल सेपरेट होना शुरू नहीं हो जाता है। तो यहाँ पे देख सकते हैं सारी चीज़ें एकदम अच्छे से गल गई है और इसमें से ऑयल भी सेपरेट होना शुरू हो चुका है और जो हमने इसमें टमाटर डाले हैं ना, वो भी अब एकदम इसमें अच्छे से मशी हो चुके हैं। तो बस अब हम इस पर कुछ और मसाले ऐड कर देंगे। तो डेढ़ चम्मच मैं इसमें धनिया जीरा का पाउडर डाल रही हूँ, एक चम्मच भर के मैंने यहाँ कश्मीरी लाल मिर्चें डाली है और साथ ही आधा छोटा चम्मच मैंने इसमें हल्दी पाउडर डाल दिया है। बस और कोई मसाले हम इसमें नहीं डालेंगे। अब इन सारे मसालों को हम इसी के साथ अच्छे से मिक्स करेंगे और भून लेंगे जब तक कि मसालों में से ऑयल सेपरेट होना शुरू नहीं हो जाता है। तो यहाँ पे देख सकते हैं अब मसाले हमारे एकदम बढ़िया से भून चुके हैं। अब इसमें से ऑयल भी सेपरेट होना शुरू हो गया है। तो बस इसी स्टेज तक आने तक हमें मसालों को भून लेना है। जब इस तरह से ये मसाले भून जाएंगे तो हम इसमें थोड़ी सी कसूरी मेथी भी डाल देंगे। कसूरी मेथी को इसी तरह से मसालों के साथ भूनने से इसका फ्लेवर और अच्छा आता है सब्ज़ी में। कई बार हम लास्ट में डालते हैं, लेकिन आज इस सब्ज़ी में हम ये कसूरी मेथी थोड़ी सी पहले भी डाल रहे हैं। पहले डालने से इसके जो खुशबू है ना, वो बहुत अच्छी आती है। अब हमने जो ग्रेवी बना के रखी थी, जो मसाला का पेस्ट बनाया था, वो हम सारा इसी में डाल देंगे। अब इस पूरे मसाले को, मतलब ग्रेवी को मसाले के साथ अच्छे से मिक्स करेंगे और अब इस ग्रेवी को हमें बहुत अच्छे से भून लेना है। हमें इसे तब तक भूनना है जब तक इसके किनारों से ऑयल सेपरेट होना शुरू नहीं हो जाता है। इसके साथ साथ ही हम इसमें नमक डाल देंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग, जिससे कि ग्रेवी हमारी जल्दी से पक जाएगी। ध्यान रहे कि प्याज टमाटर को गलाते समय भी हमने नमक डाला था, तो नमक आप इसमें ध्यान से ही डालें। नमक डाल के एक बार अच्छे से मिक्स करेंगे और अब हम इस पूरी ग्रेवी को ढक देंगे और ढक के लो फ्लेम पे हम इसको पका लेंगे जब तक इसके किनारों से ऑयल सेपरेट नहीं हो जाता है।
तो यहाँ पे तीन से चार मिनट हुए हैं और लो फ्लेम पे मैंने इसको पका लिया और आप देख सकते हैं इसमें से ऑयल सेपरेट होना शुरू हो चुका है। बस यहाँ पे देख सकते हैं ग्रेवी भी हमारी बिल्कुल अच्छे से पक गई है। फ्लेम को हाई करेंगे और हाई फ्लेम पे इसे लगातार चलाते हुए एक से दो मिनट तक हम इसको और भून लेंगे। बहुत ज़्यादा हमें इस ग्रेवी को भूनना नहीं है, मतलब इतना नहीं भूनना है कि भूनते भूनते इसका कलर चेंज हो जाए, बस इसी तरह का कलर हमें चाहिए। तो इस ग्रेवी के टेस्ट को और बढ़ाने के लिए मैं यहाँ पे एक चौथाई कप के जितनी फ्रेश क्रीम डाल रही हूँ। आप चाहें तो घर की ताज़ी मलाई भी डाल सकते हैं। एक टेबल स्पून भर के मैं यहाँ टोमेटो केचप डाल रही हूँ। अगर आप टोमेटो केचप नहीं डालना चाहते हैं तो आधा छोटा चम्मच चीनी डाल लें। उससे क्या होता है कि सारे जो टेस्ट और फ्लेवर्स होते हैं ना वो एकदम बैलेंस हो जाते हैं और टोमेटो केचप डालने से इसका टेस्ट भी बहुत अच्छा आता है। सारी चीज़ों को डाल के एकदम अच्छे से मिक्स करेंगे, क्योंकि हमने फ्रेश क्रीम डाली है तो एक से दो मिनट तक के लिए इसको और भून लेंगे, जिससे कि जो मलाई का फ्लेवर है ना वो भी एकदम ग्रेवी में एकदम अच्छे से आ जाए। तो बस मैंने यहाँ पे एक से दो मिनट इसको भून लिया है। अब मैंने यहाँ पे आधा कप के जितना गर्म पानी डाल दिया है। मैंने मिक्सी जार में ही आधा कप आधा कप के जितना गर्म पानी डाला है और वो इसमें ऐड कर देंगे। ये जो सब्ज़ी है ये बहुत ज़्यादा ग्रेवी वाली नहीं होती है, लटपटी सी होती है, तो मैंने पानी ज़्यादा नहीं डाला है। टोटल मैंने यहाँ पे पौना कप पानी डाला है। आधा कप मैंने यहाँ पहले डाला था और एक चौथाई कप पानी मैंने इसमें और डाल दिया है। बस पानी डाल के इसको अच्छे से मिक्स करेंगे और अब हम इसे ढक देंगे जिससे कि इसमें जल्दी से बॉईल आ जाए। और यहाँ पे इसको पकाते हुए दो से तीन मिनट हुए हैं। ग्रेवी हमारी एकदम अच्छे से पक चुकी है। आप देख सकते हैं बिल्कुल बढ़िया सा टेक्सचर आ गया है। इसी तरह का क्रीमी टेक्सचर चाहिए हमें अपनी इस ग्रेवी के लिए। और आप देख सकते हैं जो प्याज, टमाटर, शिमला मिर्च वगैरह हमने डाला था ना, वो कहीं से अब अलग-अलग पता नहीं चल रहे हैं कि हमने इसमें अलग से भी कोई सब्जियां मिलाई हैं। ऐसा लग रहा है कि जैसे ये पूरी एक ही ग्रेवी है। बस तो अब हम इसमें जो फ्राई किए हुए पनीर के पीसेज हैं ना वो ऐड कर देंगे। साथ ही थोड़ी सी धनिया पत्ती डाल देंगे ऊपर से, थोड़ी सी बारीक दो तीन हरी मिर्चें स्लिट करके डाली है मैंने और थोड़े से अदरक के जूलियंस डाल देंगे। सारी चीज़ों को एकदम अच्छे से मिक्स करेंगे बिल्कुल हल्के हल्के हाथ से। अगर आपको लगता है कि ग्रेवी बहुत ज़्यादा गाढ़ी हो रही है तो आप चाहें तो इसमें गर्म पानी मिला के इसकी कंसिस्टेंसी को एडजस्ट कर सकते हैं। बस पनीर डालने के बाद हम इसे ढक देंगे सिर्फ दो मिनट के लिए। पनीर डालने के बाद हमें इसे ज़्यादा नहीं पकाना है। तो दो मिनट हो चुके हैं, सब्ज़ी हमारी बनके बिल्कुल तैयार हो चुकी है और आप देख सकते हैं परफेक्ट कलर आया है और एकदम परफेक्ट कंसिस्टेंसी आई है। फ्रेंड्स, आप एक बार इस तरह से ये पनीर लबाबदार ज़रूर बना के ट्राई कीजिएगा। इतनी ज़्यादा टेस्टी और इतनी ज़्यादा शानदार बनेगी कि आप मुझे कमेंट सेक्शन में लिख के ज़रूर बताएंगे कि ये सब्ज़ी आपकी कैसी बनी थी। और आज की अगर ये पनीर लबाबदार की वीडियो आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा, क्योंकि इसी तरह की अच्छी अच्छी रेसिपीज़ मैं आपके लिए डेली लेके आती हूँ। तो मैंने यहाँ पे गैस की फ्लेम को बंद कर दिया है और इसे हम गर्मा गर्म सर्व कर लेंगे। तो यहाँ पे मैं आपको एकदम क्लोज लुक दिखा रही हूँ कि देखिए ये हमारा पनीर लबाबदार कितना टेस्टी और कितना शानदार लग रहा है। आ रहा है ना देखते ही मुंह में पानी।
सर्विंग डिश में डालने के बाद ऊपर से थोड़ा सा फ्रेश क्रीम डाल देंगे इसको गार्निश करने के लिए। थोड़ी सी धनिया पत्ती डाल देंगे, थोड़े से अदरक के जूलियंस इसके ऊपर और लगा देंगे और एक हरी मिर्ची मैंने इस तरह से इसके ऊपर लगा दी है। तो फ्रेंड्स ये लीजिए, ये हमारा बहुत ही टेस्टी, बहुत ही शानदार, किसी रेस्टोरेंट से भी अच्छा ये पनीर लबाबदार घर में हो गया है बनके तैयार। और आज इस पनीर लबाबदार को मैं सर्व कर रही हूँ लच्छा पराठा के साथ। आप इसे लच्छा पराठा, बटर नान या फिर घर की सिंपल प्लेन तवा रोटी के साथ भी सर्व कर सकते हैं। इसका टेस्ट बहुत ज़्यादा शानदार है। एक बार मेरे कहने से आप ये रेसिपी ज़रूर ट्राई कीजिएगा। Thank you so much for watching.